एसपी सांसद डिंपल यादव ने सरकार पर हमला बोला। डिंपल यादव ने यूपी में बिजली और बाढ़ को लेकर सरकार पर उठाए सवाल। हल्की बारिश में खुली लखनऊ नगर निगम की पोल, विधानसभा के अंदर भरा बारिश का पानी, लखनऊ में कई जगहों पर जल भराव। कोचिंग हादसा केस में दिल्ली हाईकोर्ट सख्त, एमसीडी कमिश्नर को किया तलब, हाईकोर्ट की टिप्पणी, अधिकारी अपने एसी चेंबर से नहीं निकलते बाहर। बद्रीनाथ धाम में उफान पर आई अलकनंदा नदी, ब्रह्म कपाल, गांधी घाट, तप्तकुंड तक पहुंचा पानी, यात्रियों से नदी से दूर रहने की अपील। अनुराग ठाकुर के बयान पर लोकसभा में विपक्ष का हंगामा, bjp बोली कांग्रेस भड़काती है हिंसा। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने samaj wadi party को बताया धोखा, akhilash yadav बोले सीएम आवास गंगाजल से धुलवाया, उसे भूल नहीं सकता। सीतापुर कोर्ट में आजम खान की होगी वर्चुअल पेशी, डूंगरपुर बस्ती खाली कराने के मामले में आ सकता है फैसला, तेईस जुलाई को दोनों पक्षों की बहस हो चुकी है पूरी। बागपत में पीडब्ल्यूडी विभाग की जांच में जर्जर हालत में मिला हिंडन नदी पर बना पुल, एक तारीख से भारी वाहनों की आवाजाही होगी बंद। पौड़ी गढ़वाल से bjp सांसद अनिल बलूनी ने संसद उत्तराखंड के मुद्दों पर रखी बात, बोले मोदी सरकार में उत्तराखंड में रेल नेटवर्क हुआ बेहतर, प्रदेश में रोजगार के अवसर बढ़े। अलीगढ़ में सीएम yogi के समर्थन में बजरंग दल कार्यकर्ताओं ने निकाला जुलूस, कहा यूपी को सीएम yogi के नेतृत्व की जरूरत। यूपीएससी ने छीना पूजा खेड़कर का आईएएस पद, साथ ही सभी परीक्षाओं के लिए कर दिया बैन। हमास नेता इस्माइल हानिया की हत्या, ईरान के इस बड़े नेता ने इजराइल से बदला लेने की खाई कसम। भारत पर है आतंकी संगठन आईएसआईएल के की नजर, रची जा रही है खौफनाक साजिश, यूएन की रिपोर्ट में हुए चौंकाने वाले खुलासे। अभिषेक से अनबन की अफवाहों के बीच अमेरिका पहुंची ऐश्वर्या राय, आराध्या नहीं दिखी साथ, वायरल हुई तस्वीर। मनु बहुत फोकस्ड रहती है, भाकर और सरबजोत की तारीफ में रंजन सोढ़ी ने कही बड़ी बात। मनु भाकर और सरबजोत सिंह ने पेरिस ओलंपिक 2024 में 10 metre air pistol mixed event में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अब उनकी पूर्व शूटर रंजन सोढ़ी ने तारीफ की। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें Youth News Online के साथ।